नमस्कार दोस्तों दोस्तों मैं रिवीजन टेस्ट कक्षा 11th का विषय जीव विज्ञान का फुल सॉल्यूशन आपका लेकर आ गया हूं। तो दोस्तों चैनल पर नए विजिट करे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। दोस्तों इसमें क्वेश्चनों के सभी क्वेश्चनों के आंसर देखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन आ जाता है आपको, सबसे पहला क्वेश्चन आ जाता है सही विकल्प चुनना आपको। सबसे पहले एक क्वेश्चन में ए आ जाता है, इसमें इसका ए में आ जाता है कि पाँचवीं पाँचवीं जगताय वर्गीकरण किस वैज्ञानिक ने दिया था। पांचवीं जगतीय जो वर्गीकरण किस वैज्ञानिक ने दिया था, तो ए का इसका राइट राइट आंसर हो जाएगा चार नंबर, इसका राइट आंसर हो जाएगा व्हिटकर, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ब आ जाता है एगार का उत्पादन किस उत्पादन है वो किया जाता है, एगार का उत्पादन है वो किया जाता है दोस्तों, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा शैवाल, एगार का उत्पादन शैवाल से किया जाता है। आगे जाता है उसमें पहले क्वेश्चन में केंद्र की खोज किसने की थी। दोस्तों केंद्र की खोज है वो की थी रॉबर्ट ब्राउन ने केंद्र की खोज की थी, रॉबर्ट ब्राउन, इसका राइट आंसर सी हो जाएगा। चार नंबर क्वेश्चन आज इसमें द आ जाता है दोस्तों, चार नंबर आ जाता है इसमें द कि प्रोटीन में अमीनो अम्ल जुड़े होते हैं, प्रोटीन में अमीनो अम्ल जुड़े होते हैं, तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो बी पेप्टाइड बंध से जुड़े होते हैं, इसका राइट आंसर सेकंड हो जाएगा। आगे दोस्तों लास्ट इसमें आ जाता है पहले क्वेश्चन में जो ई आ जाता है, यीस्ट को कोशिका चक्कर को पूर्ण होने में कितना समय लगता है, तो दोस्तों यह तीस मिनट का समय लगता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा तीस मिनट, इसका राइट आंसर हो जाएगा ए। आगे दोस्तों आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है, जिसमें पहला क्वेश्चन पहला आ जाता है दो नंबर में अव्यपंकवक प्रोटिस्टा है, तो इसका जो राइट आंसर हो गया मृतोपजीवी, इसका राइट आंसर हो गया मृतोपजीवी, मृतोपजीवी, इसका राइट आंसर हो जाएगा मृतोपजीवी। आगे आ जाता है दो नंबर आ जाता है इसमें लीवरवर्ट वर्ग का सदस्य, लीवरवर्क और वर्ग का सदस्य है दोस्तों ब्रायोफाइटा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ब्रायोफाइटा दो नंबर का। तीन नंबर आ जाता है इसमें सबसे छोटी कोशिका है दोस्तों, सबसे छोटी कोशिका है वो माइक्रोप्लाज्मा, इसका राइट आंसर हो जाएगा तीन नंबर का। आगे दोस्तों चार नंबर आ जाता है सभी एंजाइम होते हैं दोस्तों, सक्षम सभी जो एंजाइम होते हैं दोस्तों वो है, होते हैं, इसका जो राइट आंसर हो जाएगा इसका आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है इसका राइट आंसर चार नंबर का। दोस्तों आगे पाँच नंबर आ जाता है जो भारत में बहुकेंद्रीय कोशिका को कहते हैं, भारत में बहुकेंद्रीय कोशिका को दोस्तों क्या कहते हैं, सक्षम कोशिका, इसका राइट आंसर हो जाएगा। आगे दोस्तों आ जाता है चार नंबर क्वेश्चन आ जाता है कि सत्य और असत्य बताना है। सबसे पहला आ जाता है उसमें इसमें सबसे पहला आ जाता है दो युग्मकों के प्रोटो, प्रोटोप्लाज्म के संचयन को प्लेजोगेमी कहते हैं, ये दोस्तों सत्य है कहते हैं, इसका राइट आंसर। आगे दो नंबर आ जाता है चार नंबर में द्विनिषेचन में एजीरो स्पर्ग अद्वितीय गुण है, ये भी सत्य है दोस्तों। आगे तीन नंबर आ जाता है राइबोसोम प्रोटीन संश्लेषण का कार्य करता है, ये भी सत्य है दोस्तों, ये तीनों सत्य हैं। आगे चार नंबर आ जाता है इसमें कि डीएनए को न्यूरेसिल नामक सार पाया जाता है, ये गलत है दोस्तों, इस ये असत्य है। पाँच नंबर आ जाता है जाइकोगोटिन अवस्था में क्रिया जमेटा का निर्माण होता है, ये दोस्तों असत्य है, दोनों असत्य हैं दोस्तों, चार और पाँच नंबर असत्य हैं और सभी सत्य हैं। आगे दोस्तों आ जाता है अगला क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, सभी जोड़ियों को आपको बनाकर लिखना है जिसमें आपको दिया गया है। सबसे पहला दिया गया है एस्कोमाइसिटीज, एस्कोमाइसिटीज आपको दिया गया है सबसे पहले एस्कोमाइसिटीज। इसका दोस्तों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो इसको मिलान करना आपको पेनिसिलियम, पेनिसिलियम में इसका निर्माण करना है, इसका आपको जोड़ी बनानी है, इसका गया हो जाएगा फर्स्ट का। आगे आ जाता है सिलेजिनेला, सिनेजिलेला सेकंड का दोस्तों इसका हो जाएगा जिम्नोस्पर्म, इसका हो जाएगा फर्स्ट हो जाएगा इसमें। आगे आ जाता है तीन नंबर पादप कोशिका, दोस्तों पादप कोशिका, पादप कोशिका का राइट आंसर सेल्यूलोज हो जाएगा, कोशिका भित्ति, इसका खैब में मिला देना आपको। आगे आ जाता है स्टार्च, दोस्तों स्टार्च आ जाता है, इसको आपको मिला देना है कार्बोहाइड्रेट, इससे मिला देना है इसको स्टार्च को। आगे दोस्तों आ जाता है कि एस प्रावस्था, इसको दोस्तों मिला देना गैस से डीएनए प्रतिकृति, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये पूरा सॉल्यूशन आप इसी तरीके से मिला सकते हैं। आगे आ जाता है दोस्तों पाँच नंबर क्वेश्चन, खुद को करना है, ये कमेंट बॉक्स में भी आपको बताना है। मोनेरो जगत के लक्षण बताइए और इसके अथवा में आ जाता है कवक जगत की मुख्य विशेषता बताइए। आगे छह नंबर क्वेश्चन आया, न्यूमेरिक अम्ल पाए जाने वाले सारकों के नाम लिखने आपको, और इसके अथवा में आ जाता है प्रोटीन की दो मुख्य कार्य बताइए। दोस्तों चैनल पर जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपको फुल सॉल्यूशन इसका जो, जो ये जो क्वेश्चन है लास्ट के, ये जो निबंधात्मक जो क्वेश्चन है उसका पूरा सॉल्यूशन आपको इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगा, पीडीएफ मिल जाएगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर ये करिएगा दोस्तों। आगे आ जाता है आठ नंबर क्वेश्चन, सेल्यूलोज पॉलीसेकेराइड है किंतु आयोडीन के साथ यह नीला रंग नहीं देता है क्योंकि, तो दोस्तों इसमें अथवा में आ जाता है सूक्ष्म कणिका माइटोकॉन्ड्रिया कोशिका का ऊर्जा क्यों कहा जाता है। आगे नौ नंबर क्वेश्चन आ जाता है सूत्री विभाजन में समविभाजक को कहते हैं। इसके अथवा में आ जाता है सिर जीव द्रव्य विभाजन व केंद्रक विभाजन में क्या अंतर है? दस नंबर क्वेश्चन आ जाता है दोस्तों, अर्ध सूत्री विभाजन का क्या महत्व है? और इसके अथवा में आ जाता है सूत्री कोशिका विभाजन का महत्व लिखिए। आगे ग्यारह नंबर क्वेश्चन आ जाता है, लाइकेन क्या है, उदाहरण देकर समझाइए। इसके अथवा में आ जाता है साइनोबैक्टीरिया क्या है। आगे बारह नंबर क्वेश्चन आ जाता है, टेरीफाइटा समूह सबसे बड़ा वर्ग है, इस कथन में तीन मुख्य कारण बताइए। और अथवा में आ जाता है विश्व बीजागुणता क्या है, समझाइए। तेरह नंबर आ जाता है कोशिका के चार मुख्य कोशिका के नाम लिखिए और प्रत्येक के एक एक कार्य भी बताइए नहीं आपके। और आगे आ जाता है इसमें रस गाना क्या है, समझाइए। दोस्तों इसी प्रकार से सभी क्वेश्चन है वो दिए गए हैं, आपको इसका सॉल्यूशन है, पूरा सॉल्यूशन इस चैनल के माध्यम से मिल जाएगा। तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करिएगा। दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।